राजकुमार जी, दो हज़ार चौदह के अंदर जो इलेक्शन हुए थे लोकसभा के, उसके अंदर बीजेपी का ग्राफ बहुत तेजी से आया था, पूरे देश के अंदर बीजेपी की सरकार बनी थी और दो हज़ार उन्नीस के अंदर वही ग्राफ बहुत तेजी से गिरता चला जा रहा है और गठबंधन कहीं ज्यादा मजबूत नजर आ रहा है, उसका क्या कारण है?
देखिए, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर बहुत तेज़ी से बढ़ती है तो उसको वहाँ पे बनाए रखना, उस सफलता को बनाए रखना किसी भी राजनीतिक दल के लिए बहुत बड़ी चुनौती होती है। मुझे लगता है कि दो हज़ार चौदह में बीजेपी और उसके गठबंधन की जो सरकार बनी उसमें बहुत बड़ी भूमिका कांग्रेस की हार की रही। कांग्रेस की जो नाकामियां थी, उनकी दस साल की जो एंटी इनकम्बेंसी की जो का जो दौर था, उसकी वजह से बीजेपी को एक फ़ायदा मिला, अपने आप फ़ायदा मिला, जिसका उन्होंने लगता है कि उतने अच्छे से फ़ायदा नहीं उठा वो उठा पाए। पिछले पाँच साल का अगर आप रिकॉर्ड देख रहे हैं तो बहुत सारी जगह पे, खासतौर पे लोकसभा के बहुत सारे उपचुनाव हुए हैं जहां पे बीजेपी की सरकारें हैं, वहां पे बहुत सारे विधानसभा के उपचुनाव हुए हैं, कई राज्यों में उपचुनाव विधानसभाओं के चुनाव हुए हैं और खासतौर पे पिछले चार छः महीने के अंदर आप देखें जो चुनाव हुए हैं मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, वहां पे कांग्रेस की सरकारों को जाना पड़ा, बीजेपी की सरकारों को जाना पड़ा। तो जो बात आप कह रहे हैं वो कुछ हद तक सही मालूम होती है कि बीजेपी अपनी उस पॉपुलैरिटी को, उस मैंडेट को बनाने में नाकामयाब रही है। इसके पीछे बहुत सारे कारण होते हैं, क्योंकि पाँच साल एक लंबा समय होता है और पाँच साल में आप जिन वादों पे, जिन घोषणाओं पे आप चुन के आते हैं, अगर उनको पूरा नहीं कर पाते हैं तो जनता इस चीज़ को समझने लगती है कि भाई आपने किस लिए इस सरकार को बनाया था। क्योंकि ये नहीं हो सकता कि आज भी आप अपने दूसरे, जब आप दोबारा सत्ता में आना चाहते हैं और कई बार आप अपनी रैलियों में इस तरह की बात कर रहे हैं कि कांग्रेस ने क्या किया, कांग्रेस ने क्या किया। सीधी सी बात है कि पांच साल में अब आपके पास कुछ खास नहीं है जिसको आप बता सकें कि हमने ये किया है। बहुत दूसरे की कमियों को बता रहे हैं, बताने का प्रयास कर रहे हैं। होना तो ये चाहिए था कि पांच साल में हमने ये काम किया है, हमारी ये उपलब्धियां हैं, वो जनता को बताएं। जनता के सामने जो मुद्दे हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, उन पे आपने क्या किया ये आपको बताना चाहिए। जनता का मुद्दा होता है कि आपने जनता के लिए रोजगार की क्या व्यवस्था की है। खासतौर पे यूथ हमारे यहाँ पे बहुत ज्यादा है, उस यूथ के लिए रोजगार की क्या व्यवस्था हुई है ये आपको बताना पड़ेगा। अगर रोजगार का मतलब पकौड़े बनाना है तो फिर थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। ये बात सही है कि पकौड़े बनाना भी अपने आप में एक रोजगार होता है, लेकिन वो देश का जो प्रबुद्ध वर्ग है, जो उच्च शिक्षा प्राप्त हमारा विद्यार्थी है, वो पकौड़े बनाने के लिए उच्च शिक्षा नहीं ले रहा है। उसको आपको अच्छे जॉब देने पड़ेंगे, उसको ऐसे जॉब देने पड़ेंगे जिससे कि वो अपने मान सम्मान की जिंदगी जी सके। आपने जो पॉलिसीज अपनाई हैं उन पॉलिसीज पे जनता का क्या रिएक्शन रहा है। आपने जैसे बहुत बड़ा नोटबंदी का एक बहुत बड़ा काम किया, लेकिन ये सामान्य व्यक्ति नहीं समझ पा रहा है कि आपने कहा कि इससे हम काला धन रोकने का प्रयास करेंगे, काले धन को बाहर निकालने का प्रयास करेंगे, लेकिन कौन व्यक्ति इस चीज को समझाएगा कि भाई आपने एक हजार रुपये और पांच सौ का नोट बंद करके दो हजार का नोट चालू कर दिया। मतलब ये बिल्कुल अस्वीकार्य है। किसी भी सिद्धांतकार से, किसी भी अर्थशास्त्री से अगर इसके बारे में पूछेंगे, दो हजार का नोट अगर काले धन की बात कर रहे हैं तो फिर उसको ज्यादा आसानी से बचाया जा सकता है। वो जिस लॉजिक को आपने दिया था पांच सौ और हजार के नोट बंद करने के समय में, वो लॉजिक पूरी तरीके से फेल हो गया। बाहर से काला धन आप लाने वाले थे वो पूरी तरीके से फेल हो गया। देश के अंदर से जिन लोगों ने बेईमानी से काला धन इकट्ठा किया हुआ था वो निकल के आया, पता नहीं चल रहा है क्योंकि अभी तक रिजर्व बैंक ये नहीं बता पा रहा कि भाई कितने नोट गिने गए, कितने नोट छपे, किस तरीके से हुआ। तो कुल मिला के जनता में परसेप्शन जो उसकी परेशानियां थी वो तो रही रही, लेकिन आप अपनी तरफ से क्लियर नहीं कर पाए, सरकार जो है क्लियर नहीं कर पाई। अभी भी आप उन मुद्दों पर बात नहीं कर रहे हैं। आपने जो है लोगों को किस तरह का प्रशासन दिया है ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। पूरे देश के अंदर जो एक फीलिंग है, खासतौर पे schedule caste, schedule tribes, O B Cs हैं, उनके अंदर ये फीलिंग आई है कि ये सरकार कहीं ना कहीं इनके इंटरेस्ट को सर्व नहीं करना चाहती है, चाहे वो आरक्षण का मामला हो, चाहे वो थर्टीन पॉइंट रोस्टर वाला मामला रहा हो। लाखों की संख्या में लोग सड़कों पर आए, तब जाके कई बार आंदोलन करने के बाद आपने चार दिन पहले अध्यादेश आप लाए हैं। ये जो आप ये जो सारे के सारे मुद्दे लग रहे हैं उससे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि वो विश्वास आपका बना नहीं रह सका जिस विश्वास के सहारे जनता ने आगे आपको बढ़ाया था। इसमें एक बहुत बड़ा मुद्दा जो समय समय पे आ रहा है कि जब पिछले पांच साल के अंदर देश के अंदर जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज हैं उनको भी कहीं ना कहीं समस्या हुई है, मॉब लिंचिंग की इतनी बड़ी प्रॉब्लम हुई है, जो सरकारी जो हमारे संवैधानिक संस्थान है उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि इनका जबरदस्त दुरुपयोग हो रहा है, चाहे वो सी बी आई रही है, चाहे वो इलेक्शन कमीशन रहा है, इवन सुप्रीम कोर्ट के चार्जेस को बाहर निकल के ये कहना पड़ा कि लोकतंत्र खतरे में है। मतलब ये सारा मामला ऐसा लग रहा है कि एक अराजकता सा अराजकता के सा माहौल नजर आ रहा है या उस तरह का माहौल बन रहा है जो किसी भी सरकार की प्रतिष्ठा को धूमिल करता है। ये बातें सही हैं या गलत हैं, ये जनता तक किस तरीके से पहुंच रही हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर पब्लिक में ये परसेप्शन बन रहा है कि सरकार प्रभावी नहीं है, सरकार कुशल नहीं है, सरकार अपनी पॉलिसीज को जनता की भलाई के लिए लागू नहीं करना चाहती है, तो फिर वो परसेप्शन ही इंपॉर्टेंट होता है। पॉलिटिक्स में परसेप्शन से चुनाव जीते जाते हैं, चुनाव हार भी जाते हैं। इसलिए उत्तरोत्तर आज ये महसूस हो रहा है कि सरकार के खिलाफ एक परसेप्शन बन रहा है। पांच साल सत्ता में रहने के बाद उसको कहीं ना कहीं इस तरह से झेलना पड़ रहा है। दूसरी बात के अगर उत्तर प्रदेश जैसी जगह है जहां पे आपको तिहत्तर सीटें मिली थी पिछले बार अस्सी में से, वहां पे भी एक मजबूत गठबंधन बना है, उसने भी आप बीजेपी की संभावनाओं को बहुत हद तक कम कर दिया है। पिछली बार ये दल जो कि बहुत मजबूत दल है, जिनकी जिनका अपना वोट परसेंटेज पैंतालीस परसेंट के आसपास बैठ जाता पिछले विधानसभा चुनाव के अंदर, उसमें राष्ट्रीय लोकदल भी साथ में है, तो ये एक अनबीटेबल कॉम्बिनेशन जैसा नजर आता है। इससे भी बीजेपी की हालत बहुत ज्यादा कमजोर हुई है। उत्तर प्रदेश में अगर तिहत्तर सीटें हैं और वहां पे आप उस चीज को रिटेन नहीं कर पाते तो जो आपकी दो सौ बयासी सीटें हैं वो सीधी सवा दो सौ के आसपास आ जाती हैं। बाकी स्टेट्स में क्या हो रहा है वो अलग मामला है, क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स में आप चाहे वो मध्य प्रदेश है, चाहे राजस्थान है, चाहे छत्तीसगढ़ है, जहां पे लगभग आपको पूरी सीटें मिली थी। इन तीन जगहों में पिछली बार आप पैंसठ सीटें थी, पैंसठ में से तिरसठ सीटें इसमें बीजेपी के पास थी। अब कोई नहीं कह सकता कि पैंसठ में से तिरसठ सीटें इनके पास आने वाली हैं, आधी भी नहीं आ सकती हैं। इस तरह का माहौल बनता जा रहा है। उत्तर प्रदेश में कोई नहीं कह रहा कि इनके पास वन फोर्थ सीटें रुक जाएंगी। तो इस तरह की परिस्थितियों में बीजेपी के लिए थोड़ा सा विकट परिस्थितियों का बीजेपी को सामना करना पड़ रहा है। दूसरी तरफ कहीं ना कहीं ये भी देखने में आ रहा है कि विपक्षी दलों ने अपनी पुरानी गलतियों से सबक सीखते हुए इकट्ठा होने का प्रयास किया है। उनके पास लगभग हर राज्य में एक मजबूत विकल्प सामने आ रहा है, गठबंधन सामने आ रहा है और सबसे मजबूत गठबंधन इस समय पे उत्तर प्रदेश के अंदर आया है, जहां पे बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल पार्टी ने मिलकर एक साझा गठबंधन बनाया है और इन्होंने उत्तर प्रदेश की अस्सी सीटों में हर जगह बीजेपी को कांटे की टक्कर दी है। ऐसा लग रहा है कि जो शेड्यूल कास्ट और बैकवर्ड क्लास कम्युनिटीज हैं या मुस्लिम कम्युनिटी है, ये इकट्ठा होकर आ रही है और इसमें फिर इनको परास्त करना लगभग नामुमकिन हो जा रहा है। देश की, उत्तर प्रदेश की ऐसी कोई लोकसभा की सीट नहीं है जहां पे ये कॉम्बिनेशन पैंतालीस परसेंट से कम पे शुरुआत कर रहा है। पैंतालीस परसेंट से शुरुआत करने का मतलब ये है कि ये कहीं पे पचास भी जा सकता है, कहीं पे पचपन भी जा सकता है। और चुनाव में आप जानते हैं कि अगर आपने पैंतालीस परसेंट का थ्रेशोल्ड पार कर लिया तो फिर आप, आप आपकी जीत सुनिश्चित हो जाती है। दूसरी बात कि ये जो गठबंधन है इनके पास एक सुयोग्य नेतृत्व भी है। इसमें चार बार बहुजन समाज पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर बन चुकी है, चार बार समाजवादी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर बन चुकी है। सारे लोग जानते हैं कि mayawati जी जब उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री थी तो बहुत कुशल प्रशासक के रूप में उनकी छवि पूरे देश के अंदर बनी। सामान्यतः जो छवि उनकी उत्तर प्रदेश में बनी उसको किसी भी जाति धर्म के लोगों ने स्वीकार किया। सब लोगों ने कहा कि नहीं, वो बहुत अच्छे से शासन चलाती हैं। उस समय पे किसी प्रकार का कोई दंगा पूरे प्रदेश के अंदर नहीं हुआ। ये देखने में आया कि जो S C S T O B C की जो बैकलॉग वैकेंसीज थी उनको उन्होंने पूरा किया। ये भी देखने में आया कि जो सरकारी ज़मीनें एस सी एस टी को दी गई थी उनके पट्टे दिए गए थे और कभी भी उन पट्टों पे कब्जा नहीं मिल पाया था। बी एस पी की सरकार में उन ज़मीनों पे कब्जा हो गया, तो ऐसी खासतौर पे वर्ग जो है उसको बहुत बड़ा फायदा हुआ। ये भी उन्होंने पॉलिसी रही कि जो आ, प्राइवेट सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर में उन्होंने रिजर्वेशन दिया शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स और ओ बी सी को और माइनॉरिटी कम्युनिटी को प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन दिया। उसके बाद उन्होंने सरकारी ठेकों में S C S T O B C को रिजर्वेशन दिया। तो ये इतनी सारी चीज़ें नजर नजर आ रही हैं जिसकी वजह से ज, जैसे आप किसानों का मुद्दा ले लीजिए, उस समय पे जब उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी की सरकार थी दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार बारह तक, उस समय पे उत्तर प्रदेश के किसानों को सबसे ज़्यादा गन्ने का आ, का मूल्य मिल रहा था। ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण बात थी। इसीलिए आप देखते हैं कि ज़बरदस्त सफलता उनको उस समय पे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर भी मिली, जहाँ पे किसान कम्युनिटी ज़्यादा रहती है, गन्ना उगाने वाले किसान ज़्यादा पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर रहते हैं। और इस बार वहाँ से अजीत सिंह जी जो हैं वो गठबंधन का हिस्सा है, तो लग रहा है कि ये गठबंधन एक मजबूत स्थिति में है और सामाजिक समीकरण इतना मजबूत है इनका, जातीय समीकरण इनका इतना मजबूत है कि किसी भी लोकसभा में इनको पछाड़ना मुश्किल नजर आ रहा है। लगता है कि उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में अगर बीजेपी को रोका जा सकता है तो फिर पूरे देश के अंदर उसकी स्पीड कम हो जाएगी, उसको रोकना मुश्किल नहीं रहेगा, ऐसा फिलहाल महसूस हो रहा है।
धन्यवाद राजकुमार जी, आपने इतनी अच्छी खूबसूरती से हमको बताया।
Thank you.
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।